हेलो माई आर्मी, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। So I am MS educator, your English educator and your loving Didu. Welcome to all of you in your channel Brilliant Classes. So guys, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूलाज। और आप चाहे कोई सी भी क्लास के स्टूडेंट हो, class 10th के हो, class 9th के हो, class 11th के हो, class 12th के हो, ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होने वाली है। और जितने भी मेरे भाई बहन पिछली रिसेंट वाली वीडियो देख के आए हो मेरी class 12th की, उन सभी को मैं बता दूं कि तुम सही वीडियो पे आए हो। यही वीडियो तुम्हारे लिए मैं बनाने की बोल रही थी कि मैं ये वीडियो लेके आऊंगी तुम्हारे लिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं बिना देरी के ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूला से। तो फर्स्ट जो हमारा फॉर्मूला है वो है साइन ए प्लस बी का। तो साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है? साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है sine A cos B plus में कोस ए साइन बी। ठीक है, अब सेकेंड फॉर्मूला देखते हैं। सेकेंड फॉर्मूला है हमारा साइन ए माइनस बी का। तो साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है sine A cos B minus में कोस ए साइन बी। तो ये हमारे साइन के फॉर्मूला कंप्लीट हुए। अब देखते हैं कोस का। तो कोस ए प्लस बी का फॉर्मूला देखेंगे तो कोस ए प्लस बी का फॉर्मूला थोड़ा सा चेंज होता है। कोस ए प्लस बी के फॉर्मूले में क्या होता है, पहले आता है कोस ए, उसके बाद में साइन नहीं आता, उसके बाद में कोस बी आता है। ठीक है, फिर यहाँ पे जैसे प्लस का साइन है तो यहाँ पर माइनस का साइन होगा, मतलब साइन चेंज होते हैं। फिर यहाँ पे जगह साइन ए साइन बी। ठीक है, अब देखते हैं फोर्थ फॉर्मूला। तो फोर्थ फॉर्मूला है हमारा कोस ए माइनस बी का फॉर्मूला। तो कोस ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या होता है? कोस ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है कोस ए कोस बी प्लस में साइन ए साइन बी। तो तुम्हें दिख रहा होगा कि बस साइन चेंज होता है, जैसे कि यहाँ पे अगर फॉर्मूला के अंदर माइनस है तो यहाँ पे प्लस लगेगा, यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे माइनस लगेगा, और साइन में साइन चेंज नहीं होते हैं, साइन में एज इट इज साइन आते हैं। ठीक है, सो अब देख लेते हैं फॉर्मूला नंबर फिफ्थ। तो फॉर्मूला नंबर फिफ्थ है हमारा tan A plus B. Tan A plus B. तो टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है? टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है टेन ए प्लस में टेन बी अपॉन में one minus tan A tan B. ठीक है, सो इसको याद करने के लिए बता दूं कि अगर यहाँ पे प्लस साइन है तो ऊपर भी प्लस साइन होगा, लेकिन नीचे क्या चलेगा, अपोजिट साइन चलेगा टेन के अंदर। ठीक है, अब टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला देख लेते हैं। तो टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला लिख लेते हैं, टेन ए माइनस बी। तो टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला है टेन ए माइनस में टेन बी और नीचे क्या हो जाएगा, अपोजिट साइन, मतलब one minus sorry one plus tan A tan B. अब टेन का उल्टा क्या होता है, टेन का उल्टा होता है कोट। तो अब कोट के फॉर्मूलाज पढ़ लेते हैं। तो कोट ए प्लस बी, तो कोट ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है, ये वाली जो चीज है ना ये ऊपर हो जाती है, कोट ए प्लस बी का फॉर्मूला ये वाली चीज ऊपर चल जाएगी, यहाँ पर जगह कोट ए कोट बी माइनस में वन अपॉन में कोट बी प्लस में कोट ए, ठीक है। ये है हमारा कोट ए प्लस बी का Formula. अब देखते हैं कोट ए माइनस बी का Formula. यहाँ पे लिखेंगे कोट ए माइनस बी। तो कोट ए माइनस बी का Formula है cot A cot B plus में वन अपॉन में कोट बी माइनस में कोट ए, ठीक है। सो ये मैंने कुछ आठ फॉर्मूलाज में बताए हैं, अभी और भी फॉर्मूलाज बाकी हैं। तो इन आगे के फॉर्मूलाज को बताने से पहले एक चीज़ बता देती हूँ कि गाइस, अगर जो भी बच्चे मेरे से एक्सपेक्ट कर रहे थे कि मैं यहाँ पे ट्रिक्स आपको बताऊंगी, तो ट्रिक्स तो मैं नहीं बता सकती आपको। हाँ, हालांकि टेक्निक्स बता दूंगी कि कैसे याद करना है सभी फॉर्मूलाज को, वो टेक्निक मैं बता सकती हूँ आपको, ट्रिक्स मैं नहीं बता सकती, ठीक है। तो अगर जो बच्चे ट्रिक्स से पढ़ना चाहते थे वो बाहर हो सकते हैं वीडियो से, लेकिन बाहर होने से पहले एक बात सुन के जाओ, मैंने भी ट्वेल्थ करी है, करी है इसलिए यहाँ पर हूँ, इसलिए तो मैं पढ़ा रही हूँ, तो मैंने तो कभी ट्रिक्स याद नहीं करी। और मैं आपको भी यही सलाह दूंगी कि आप भी विदाउट ट्रिक के जो है क्वेश्चन को या Formula को, जो भी चीज़ है तुम्हारे पास, जो भी टॉपिक है, उसको विदाउट ट्रिक के याद करने की कोशिश करो, क्योंकि एग्जाम हॉल के अंदर जब तुम क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होगे ना, तो वहां पे तुम्हें ये पता चल जाएगा कि इसमें कौन सा Formula यूज होना है। लेकिन अगर तुमने ट्रिक से Formula याद करा होगा तो तुम आधा घंटा जो है ट्रिक को याद करने में लगा दोगे। यहाँ पे तुम्हें लग रहा है कि ट्रिक से याद करा, ट्रिक से हमें Formula याद हो गया, लेकिन जब इतनी सारी ट्रिक्स मैच हो जाएंगी ना, तुम्हारे पास इतनी सारी ट्रिक्स हो जाएंगी, फिर वो ट्रिक्स भी तुम्हें कंफ्यूज कर देंगी कि ये वाली ट्रिक थी, ये वाली ट्रिक थी या ये वाली ट्रिक थी, है ना, ये वाली राइम थी, ये वाला गाना था, ये वाला गाना था, तो उसमें भी कंफ्यूज हो जाओगे तुम। तो एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैक्सिमम पाँच मिनट होते हैं तुम्हारे पास, मैक्सिमम बता रही हूँ, ठीक है, पाँच मिनट होते हैं। अब वो पाँच मिनट में अगर तुम गाने वाने याद करने की कोशिश करोगे ना कि कौन सी ट्रिक में, कौन से Formula में मैंने कौन सा ट्रिक याद करी थी, तो तुम्हारा जो फाइव मिनट है वो खत्म हो जाएंगे, क्वेश्चन छूटेंगे और कुछ नहीं होगा। मैं यही कहूंगी विदाउट ट्रिक के याद करने की कोशिश करो, क्योंकि यार मैंने भी ट्वेल्थ करी है, मेरा भी कुछ एक्सपीरियंस होगा ट्वेल्थ से रिलेटेड, है ना, तो मेरी बातों को भी माना करो थोड़ा बहुत। तो विदाउट ट्रिक के याद करने की कोशिश करो। हाँ, टेक्निक्स मैं बताऊंगी कि टेक्निक्स कैसे हैं, क्या टेक्निक है याद करने की। अब जैसे कि ये फॉर्मूलाज ले लो, ये आठ फॉर्मूलाज मुझे याद करने हैं, तो अगर मैं होती तुम्हारी जगह पे ट्वेल्थ क्लास में, मैं क्या करती, ट्वेल्थ क्लास में अगर मुझे ये Formula याद करने होते, मैं पहले करती एक से दो बार फॉर्मूलाज को, सारे फॉर्मूलाज को पढ़ती, उसके बाद में ये जो आगे वाले जो फॉर्मूलाज है, ये जो तुम्हें दिख रहे हैं, आगे वाले पार्ट को जो है कॉपी पे, कॉपी पे लिख लेते हैं। फिर क्या करते हैं, ये जो फेयर कॉपी है इसको साइड में रख के उनको खुद से, खुद का दिमाग यूज करते कि इस वाले Formula में दीदी ने क्या बताया था, इस वाले Formula में दीदी ने क्या बोला था, इस वाले Formula में क्या आ सकता है, है ना। जैसे कि साइन ए प्लस बी का Formula ही मुझे लिखना है, तो मैं साइन ए प्लस बी का Formula याद करने की कोशिश करती। थोड़ा सा करने दिमाग में जब प्रेशर डालोगे ना, अपने आप चीजें बाहर आएंगी, अपने आप क्वेश्चन सॉल्व होंगे, अपने आप Formulas याद होंगे, ठीक है। तो खुद से खुद का दिमाग भी यूज करो, है ना, ट्रिक से कुछ नहीं होता। और ट्रिक बनानी है तो किसी के ट्रिक बनाई हुई मत देखो, किसी ने अगर तुम्हें ट्रिक बताई है कोई चीज को करने की, उस ट्रिक से मत करो, खुद की अलग से ट्रिक बनाओ, खुद का दिमाग यूज करो, ताकि तुम भी जो है ना आगे जाके, अब देखो अभी तो ट्वेल्थ तक तुम्हें बहुत सारी वीडियोस मिल रही है, मेरी वीडियोस नहीं पढ़ोगे, मेरी, मैं तुम्हें ट्रिक नहीं बता रही, दीदी ट्रिक नहीं बता रही, हजार दीदियां हैं हमारे पास, किसी और की ट्रिक देख लेंगे, है ना।
12th तक ये चल रहा है। जब कॉलेज के अंदर जाओगे वहाँ पर कोई नहीं होगा तुम्हें ट्रिक बताने के लिए, है ना, वहाँ पे कोई नहीं है, वहाँ पे सिर्फ जो करना है हमें करना है, हमारे पास बस सिलेबस का चार्ट है, बस उसको देख करके टॉपिक ढूंढने हैं। टॉपिक भी अगर लेक्चर मिल जाते हैं तो ठीक है, नहीं तो बुक्स से पढ़ना है। वहाँ पे बुक्स के अंदर कोई ट्रिक होती ही नहीं है, तो वहाँ पे क्या करोगे, वहाँ पे तुम्हें एक तरह से ना आदत पड़ जाएगी कि यार कोई बंदा होता जो हमें ट्रिक बताता, लेकिन वहाँ पे कोई नहीं मिलेगा। इसलिए बोल रही हूँ कि अभी से सुधर जाओ, आगे जाके काम आएगी चीज़ें, ठीक है। तो अभी से थोड़े से मैच्योर हो जाओ, थोड़ी सी ट्रिक से बाहर हट के देखो, बाहर की दुनिया को देखो, खुद से सॉल्व करने की कोशिश करो, ठीक है। तो बकवास मैंने बड़ी कर ली है, तो कोई बच्चों को बकवास लग रही होगी, कोई को ज्ञानवर्धक बातें लग रही होंगी, तो ज्ञान तो मैंने बहुत झाड़ लिया। आगे के क्वेश्चंस को देखते हैं, सॉरी आगे के फॉर्मुलाज को देखते हैं। तो नाइन्थ वाला फॉर्मूला है हमारा। अभी ये फॉर्मूला ना तुमने बहुतों ने पढ़ा होगा, साइन स्क्वायर एक्स प्लस में कोस स्क्वायर एक्स। अब मेरे को पता है नाइन्टी परसेंट बच्चों ने बोल दिया है दीदू वन आएगा इक्वल में, ये तो हमें याद है, जन्म से ही याद है हमें, है ना। तो नाइन्थ वाला फॉर्मूला सिंपल है, है ना। अब और भी हमारी प्रॉपर्टी होती थी, जैसे टेंथ वाला फॉर्मूला हो गया, टेंथ फॉर्मूला जैसे कि कोस का, है ना। तो one plus cot square, cos बोला था, कोट था, है ना। वन प्लस कोट स्क्वायर क्या होता था, one plus cot square x is equal to होता था हमारा कोसेक स्क्वायर एक्स, है ना, यही होता था। इलेवेंथ वाला formula tan square x plus में one, tan square x plus one क्या होता था, ये होता था हमारा सेक स्क्वायर एक्स, ठीक है। ये तीन फॉर्मूलाज होते थे, तीन प्रॉपर्टीज होती थी हमारी। उसके बाद में हम बात करते हैं कोस टू एक्स वाले फॉर्मूलाज की। एंगल वाले फॉर्मूलाज देख लेते हैं। तो पहले देखते हैं कोस टू एक्स का, कोस टू एक्स। तो कोस टू एक्स के लगभग फोर फॉर्मूलाज होते हैं तुम्हारे। कोस टू एक्स का फर्स्ट फॉर्मूला है कोस स्क्वायर एक्स माइनस में साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है। दूसरा फॉर्मूला है हमारा two cos square x minus one. तीसरा है हमारा one minus two sine square x, और चौथा जो टेन की फॉर्म में है वो है one minus tan square x upon में one plus tan square x, ठीक है। तो कोस टू एक्स के हमारे चार फॉर्मूलाज होते हैं, चारों ही तुम्हें याद करने हैं, ठीक है। One two three and four, चारों फॉर्मूलाज याद करने हैं कोस टू एक्स के, ठीक है। अब कोस टू एक्स का फॉर्मूला देख लिया तो मेरे को लगता है कि हाफ एंगल वाले फॉर्मूला भी तुम्हें बता देने चाहिए। तो हाफ एंगल मतलब कोस एक्स का। अब कोस एक्स का हाफ एंगल वाला फॉर्मूला कौन से वाले से बनाऊंगी, इस वाले से, है ना। हाफ एंगल में क्या करेंगे, यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे कोस स्क्वायर, हाफ एंगल मतलब एंगल का हाफ, जैसे कि यहाँ पे वन है, वन का हाफ क्या होगा, वन बाई टू होगा, है ना। तो यहाँ पर एक्स है, एक्स का हाफ क्या होगा, एक्स बाई टू होगा। यहाँ पे जगह हाफ एंगल का फॉर्मूला हो जाएगा cos square x by two minus में sine square x by two, ठीक है। हाफ एंगल का फॉर्मूला, ठीक है, हाफ एंगल फॉर्मूला के नाम से तुम्हारे फॉर्मूला होता है, वो भी बता दिया। अब देखते हैं साइन टू एक्स का फॉर्मूला। साइन टू एक्स का फॉर्मूला होता है हमारा, साइन टू एक्स भाई अच्छा बच्चा होता है, ये सिर्फ दो ही फॉर्मूला देता है हमें। फर्स्ट फॉर्मूला इसका two sine x cos x और सेकंड Formula है टेन की फॉर्म में, वो है टू टेन एक्स अपॉन में one plus tan square x. तो ये जो सेकंड वाला Formula है ना, ये टेन टू एक्स का भी होता है। मतलब टेन टू एक्स का Formula क्या होता है? टेन टू एक्स का Formula होता है टू टेन एक्स अपॉन में one minus tan square x. तो ये वाला Formula tan, tan two x के Formula में भी चलता है, बस माइनस का और प्लस का चेंज आता है, मतलब साइन चेंज होता है नीचे में, ठीक है, और Formula सेम रहता है। अब बात करते हैं हम थ्री एक्स वाले Formulas की, है ना, थर्ड एंगल वाले Formulas की। तो यहाँ पर जगह साइन थ्री एक्स, तो साइन थ्री एक्स का Formula क्या होता है? साइन थ्री एक्स का Formula होता है थ्री साइन एक्स माइनस में फोर साइन क्यूब एक्स। ये साइन थ्री एक्स का Formula था। अब कोस थ्री एक्स का देख लेते हैं। कोस थ्री एक्स का Formula है four cos cube x minus में थ्री कोस एक्स। अब बात करते हैं टेन थ्री एक्स के Formula की। टेन थ्री एक्स का Formula है हमारा थ्री टेन एक्स माइनस में टेन क्यूब एक्स अपॉन में one minus three tan square x, ठीक है। तो ये वाले Formula भी हो गए। अब एक बार देख लेते हैं कन्वर्जन, ठीक है। कन्वर्जन मैंने बोला था कि कन्वर्जन टॉपिक में बताऊंगी आपको, तो कन्वर्जन भी देख लेते हैं एक बार। तो कन्वर्जन के लिए पहले एक चीज बता दूं मैं आपको कि जो हमारा साइन होता है, साइन किस में कन्वर्ट होता है? साइन हमारा कन्वर्ट होता है कोस के अंदर। I think बहुत से बच्चों को पता होगा, लेकिन जिनको नहीं पता उनको बता दिया। साइन कन्वर्ट होता है कोस के अंदर और कोस कन्वर्ट होता है साइन के अंदर, मतलब एक दूसरे के अपोजिट है, इनवर्स चलता है इनमें, ठीक है, अपोजिट नहीं इनवर्स चलता है। अब जो टेन है हमारा वो कन्वर्ट होगा किसके अंदर? कोट के अंदर, और कोट कन्वर्ट होगा टेन के अंदर। फिर बात करें कोसेक की, तो कोसेक जो है कन्वर्ट होता है सेक के अंदर और सेक कन्वर्ट होता है कोसेक के अंदर, ठीक है। अब कन्वर्जन होता कैसे है ये चीज देख लेते हैं कि ये कन्वर्ट कब होंगे, किस टाइम पे आके कन्वर्ट होंगे। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ क्वाड्रेंट, ये है हमारा zero two pi four pi ऐसे चलता जाएगा। यहाँ पर है पाई बाई टू, यहाँ पर है हमारा थ्री पाई बाई टू, यहाँ पर है हमारा फाइव पाई बाई टू, ठीक है। अब हिंदी में, हिंदी में क्या डिग्री में समझा देती हूँ। ये है जीरो थ्री सिक्सटी ऐसे चलता जाएगा इसके ऊपर। ये है हमारा नाइन्टी डिग्री, ये है हमारा वन एट्टी डिग्री और ये है हमारा टू सेवेंटी डिग्री, ठीक है। तो जो कन्वर्जन होता है वो कौन सी वाली लाइन पे होता है? वो होता है हमारी वाई एक्सिस पे। किस पे होता है? वाई एक्सिस पे। एक्स एक्सिस पे कोई कन्वर्जन नहीं होता, वाई एक्सिस पे कन्वर्जन होता है। ये हमारी वाई एक्सिस होती है, ये एक्स, एक्स एक्सिस है। एक्स एक्सिस पे कोई कन्वर्जन नहीं है, वाई एक्सिस पे कन्वर्जन होगा। अब कन्वर्जन का मतलब है साइन जो है कोस एक्स में कन्वर्ट हो जाएगा, कोस जो है वो साइन एक्स में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। और यह होता है आफ्टर स्कूल टू कॉलेज। यहाँ पे क्या होता है, सभी पॉजिटिव होते हैं, यहाँ पर साइन और कोसेक पॉजिटिव होते हैं, यहाँ पर टेन और कोट पॉजिटिव होते हैं, और यहाँ पे कोस और सेक पॉजिटिव होते हैं, ठीक है।
यहाँ पर ऑल पॉजिटिव, यहाँ पे साइन कोसेक पॉजिटिव, यहाँ पे टेन और कोट पॉजिटिव, यहाँ पे कोस और सेक पॉजिटिव। तो अगर यहाँ पर देखो, मैं यहाँ पे कन्वर्जन करके बता रही हूँ आपको, अगर यहाँ पर होता cos pi by two minus theta, cos pi by two minus theta होता, तो cos pi by two minus theta किसमें कन्वर्ट होता? देखो cos pi by two minus theta, pi by two वाली लाइन ये है ना, ये लाइन है, तो अगर पाई बाई टू में से कुछ माइनस हो रहा है, जैसे कि मेरे पास है टू, टू में से कुछ माइनस होगा, जैसे कि टू में से हमने माइनस कर दिया वन, तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, वन आएगा ना। तो टू तुम इसको मान लो, वन इसको मान लो, टू में से कुछ माइनस होगा तो किसमें जाएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में जाएगा, है ना। अगर पाई बाई टू में से कुछ माइनस होता है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में जाएगा, पाई बाई टू में से कुछ प्लस होता है, पाई बाई टू में कुछ प्लस करते हैं तो वो सेकंड क्वाड्रेंट में आएगा, है ना। यहाँ पर क्या हो रहा है, पाई बाई टू में से कुछ माइनस हो रहा है, मतलब उसमें जाएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर जाएगा। ये बात समझ में आ गई। और मैंने बोला ये होती है हमारी चेंजर लाइन, वाई एक्सिस होती है हमारी चेंजर लाइन। तो जब इससे दूसरी साइड जा रही है कोई चीज, इससे दूसरी साइड जा रही है तो वो क्या हो जाएगी, कन्वर्ट हो जाएगी, कोस कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, साइन में। यहाँ तक समझ में आ गया है ना। अब ये जो एंगल है, इस पाई बाई टू को नहीं लिखते, इस एंगल को लिखते हैं, तो इसके साथ में मैंने एंगल लिख दिया थीटा, ठीक है। हमेशा यही करते हैं, जैसे कि यहाँ पर अगर कोई और चीज होती, जैसे कि यहाँ पे होता cos pi by two plus theta होता, तब भी क्या होता, यहाँ पे साइन लगता, यहाँ पे आ जाता थीटा। अब बात यह है कि पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, है ना, साइन का भी तो डिफरेंस है। तो अगर यहाँ से साइन गया इधर, मतलब कोस गया इधर, यहाँ पे क्या था, सभी पॉजिटिव थे, तो मतलब साइन भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा। इसमें तो सभी पॉजिटिव होते हैं ना, सारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस पॉजिटिव होते हैं। इसके बेसिस पे देख रहे हैं कोस इसमें पॉजिटिव होता है कि नहीं होता, होता है ना, ऑल पॉजिटिव है, सब पॉजिटिव है, है ना। अब यहाँ पे था pi by two plus theta, pi by two में कुछ प्लस करा, सेकंड क्वाड्रेंट में आया। अब मुझे बताओ क्या सेकंड क्वाड्रेंट में कोस पॉजिटिव होता है, नहीं होता, इसमें तो साइन और कोस एक पॉजिटिव होते हैं। इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पे लग जाएगा माइनस का साइन, ठीक है। तो माइनस का साइन लगाना आ गया, कन्वर्जन सीख लिया। कन्वर्जन में यही चीज इंपॉर्टेंट है और ये थोड़ा सा तुम्हें आना चाहिए और ये पता होना चाहिए कि वाई एक्सिस पे जो है चेंजर लाइन होती है, एक्स एक्सिस चेंजर लाइन नहीं होती, एक्स, एक्स एक्सिस पे कुछ भी चेंज नहीं होता, ठीक है, वाई एक्सिस पे ही चेंज होता है, ठीक है। सो ये कन्वर्जन भी हमने पढ़ लिया एंड आई होप मैंने
आया होगा, जितने भी फॉर्मूलाज आपको पढ़ाए हैं वो सब आपको क्लियर हो गए होंगे। एंड इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, सारे Trigonometric Formulas हमने डिस्कस कर लिए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वाली जो सीरीज आपको Trigonometric Formulas की अच्छी लगी है तो और भी सीरीज लेके आएंगे। ये एपिसोड नंबर वन था ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस का। अब देखते हैं कि कितना प्यार मिलता है इस एपिसोड को, उसके बाद में नेक्स्ट, नेक्स्ट एपिसोड लेके आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।